बाट साला पर आपका स्वागत है जैसा कि हमने एक वीडियो सूट किया था समास का हिंदी का उसका बहुत अच्छा रिफलाई आया तो उसी के बेसिक से हम लोग आज हिंदी शुरू करने जा रहे हैं एक तब बेसिक से आपको हिंदी हम स्टार्ट करेंगे वर्ड माला से ठी कि आपको मिलने वाला है और जो पीडियाप की आपको कुछ दिनों में अप्लोड करा दी जाएंगी जैसे जैसे चाप्टर होता जाएगा डिस्क्रिप्स में आपको मिल जाएगा ठीक है यह वीडियो टेली आपको साम में साथ मजे मिलेगा तो आएए हम लोग स्टार्ट करते हैं वर्ड माला हिंदी का इस बहुत इंपॉर्डन चैटल है वर्ड माला वर्ड माला अब यहां पर हमें समझना है कि वर्ड माला है क्या जैसे अगर यह का है यह मा है और यह लग है अगर यह तीनों अलग अलग हैं तो यह वर्ड माला है लेकिन अगर हम कहीं पर आ से लेकर के पूरा अह तक और का से लेकर के पूरा ग्यन तक लिखते हैं तो इसको कहलाता है वर्ड माला ठीक है मतलब अगर अलग अलग होगा तो उसे वर्ड कहेंगे और जब सब एक साथ एक क्रम में होगा तो उसको बोलेंगे वर्ड माला एक्दम ठीक वैसे ही जैसे अगर अलग अलग फूल होंके तो फूल कहलाएंगे और फूलों को अगर क्रम में लगा दिया जाए तो उनको कहते संदें है जैसे फूल माला वैसे ही वर्ण से मिलकर के बने का वर्णमाला ठीक हैं और अगर अलग अलग बाट हैं यह कहलाएंगे और इनक्क एक साथ लगाला को पूरा पूरा mean थैंक Spread हैं जैसे आप बोलते हैं यह एक word आप बोलते हैं आप बोलते हैं को यह सब इक खिक है यह वर्ड़ है वर्ड क्या होते हैं जब आथ निकालते हैं पुर भॉल्नी की कोशिस करते हैं हैं आपके अंडर से ध्वानी निकलती है तो सबसे पहले आता है विद्वाणी की सव पाथ है मैं की सबसे झोटी कुंस्ती कि की सबढ़ करना चाहते हों आप कुछ भी बोलना चाहते हों तो सबसे चोटा आपको बोलना पड़ेगा जैसे आप कमल बोलना चाहते हों नगर बोलना चाहते हों अगर आपको सबसे पहले नगर बोलना पड़ेगा नगर ऐसे बोलना पड़ेगा तो सबसे चोटा क्या आप बोल रहे हैं एक बडम कि इस नौ का कोई अर्थ नहीं है कि सबसे चोटी 1 आइए बड़ होती है लेकिन अगर पूछा जाए दुखने की सबसे कर लिए यह सो अर्थ पूर्ड इकाई और पूर्ड इकाई तो वह होता है सब वह होता है इस ना का कोई मतब नहीं है अगर इसमें जब तक हम गर्न लगा दें अगर यह लगा देंगे यह सब्द बन गया वह से में बनता है यह समघ कोई और नहीं है म यह अर्थ नहीं है और लिखिन데कर इसका कोई यह यह कोई और लेकिन एक और लगा देंगे तो इसका एक अर्थ है अगर आप से पूछा जाए जोनी की सबसे छोटी अर्थ पूड़ी काई मिनिंग्फुल तो कहलाएगा सब जैसे वर्डों से मिलके सब्द बनता है जैसे यह है मेरे पास मेरे पास यह अलग सब्द हैं और सबको हमने मिला के बनाया क्या बन गया वह वैसे ही तो आपको आरांग से बैए जानना है वड़ प्रकार की ऑना कि अगरा को फैसे ही एक्ड़ सेख्वेंच में हैं पढ़े कि हम वर्ड और प्रहें संब्ते अगरें को चैनल बढ dallaef योग इस सब्द में ही आपका पूरा पूरा चैक्टर आजाएगा इसी सब्द में आजाएगा तो हम लोग यह सब्द बहुत जादा कि घंको आजा इस खाक पाहिए कि था यह सबसे जों फॉर्ण होता है इन व sabemos पॉन पुन को एिधा जिनका अचार्ड है इनका उचार्ड उच्चारण स्वता हो खुद हो उच्चारण में किसी की जबुरत ना हो इसलिए हो कहलाते है क्या स्वता और जिनका उच्चारण स्वता की सहायता से हो जिनका उच्चारण स्वता की सहायता से हो सहायता से सहायता से जैसे देखे कि अगर को बोलना हो तो किसी की जरूद नहीं है किसी बना है कि लगवर लगवर醃 लगवर प्राइं captures तरहें कुछ नहीं है अब को यह आता ही है जब तक इस से और नहीं मिले Dong बना है को फ्लस और से यह आधा इसको सुद्र बेंदल कैसे हैं इसमें मिलावट है इसमें कौन सा स्वार है और जैसे आप देखिए यहां पर गव यह तक तक पूरा नहीं होगा जब तक इसमें हम और न लगा लें तो अधा ही होता है जब इसमें हम और जोड़ेंगे यह बोलने के लिए हमें स्वार की जरूरत है इसी लिए इनको कहते हैं बेंजन वह होते हैं जिनको बोलने में किसी की जरूरत नहीं हो और बेंजन वह होते हैं जिनको बोलने में हमें स्वार की सथायता लेने पड़े इनका उचारड बिना स्वार के वह इनको कहते हैं बेंजन क्योंकि यह जो है इनकाल देते हैं और इस वह सोध्य का लाता है तो इस में से मिलावड जो थी स्वर की निकल गई तो आरहा हो गया और वह सुध्य भी हो संख्यावती है 11 यह है तो 13 ठीक है लेकिन इसमें से अंध आखाव को गिंते नहीं है इसी दिए स्वार की साहर कितने है इनकी संख्या कुल कितरी है स्वार की संख्या है इन्हीं को देखे हैं अभी पहले सबसे पहले हम देखते हैं स्वार को स्वार के अगर प्रकार की बात करें तो प्रकार होते हैं तीन होते हैं अगरला प्रकार होता है लखोश लगोवी स्वार या इसको एक मांत्रिक कहते हैं दोसरा कि दे ज़ुयों है इसको दूए मांत्रिक स्वार कहते हैं दोंोette राहा है प्लूत्व स्वर्व या इसको त्री मांत्री स्वर्व करते हैं त्री मांत्री अब इसमें कौन कौन आएगा लगू स्वर्व में केवल चार आते हैं जैसे और अब करें ये चार चाहत है लगू स्वर्व को दिल मतलब होता है बड़ा बड़ा ऑ का बड़ा एक बड़ा बड़ी ओ फिर एच तो कुछ बचा रहे तो अब कुछ बचा नहीं में क्या तो यह समय जिनका उचार बहुत देश करें ऐसा आप नमो ना अब बूल रहे हैं है ओम और रहे हैं यह जो पीछ में आ रहा है है यह है कि पहलाता है कि आ साय जिनका उचाड़ बहुत देल से हो नुट शॉर प्याइс स्वर जिनका ऊचार तुरंभ हो जा। अंको बोलते हैं लगों स्वर। जिनका ऊचार थोड़ा ताइम लगे उनको बोलते हैं लू तर स्वर। आपके तीन प्रकार के बोलते हैं, यही सौरों की संग्ण यह है, देखिए, एक, दो, तीन, चार, पांग, चेर, सार, आठ, नव, दस, इनार, यही आपके टूटल क्या है? स्वर है, गार्ड है, तो आप देखे होंगे, एक खट गया क्या, अंग, दूस्रा खट गया, यह स् अनुस्वार को बोलते हैं अनुस्वार और नहीं दोनों को एक साथ पूछा गया है यह दोनों दोनों होते हैं योग वाध आयोग थूरो कि सब्सक्राइब होती है यहीं स्वारा को दीना ही आनोस्वार यव दोनों जो नहीं है दोनों जोने और योग भड़ कम दाना है आक जाने सवारिव दिंखाव 4-5 इन किसंट्राइभ यहार है कॉल कॉर्म सेवी मैं ने आपको बता दिया और यह तीर प्रिकार के होते हैं लगु सवर एक मात्री सवारिव यह प्नुद स्वारिवी त्री मात्री सवर ती मात्रा वाले सब तेतम यह दो मात्रा वाले सब यह एक मात्रा वले सब यह कहलाते हैं क्या आपके पूरे के पूरे स्वार आप इसको और भी जैसे वह बिद्ध सब्रिट सब्सक्राइब बन जाएगा विद्ध सब्सक्राइब इस सब्सक्राइब करें पूछा जाएगा आपको इतना जाएगा क्या होता है अंविद्ध करते हैं इन दोनों को कहते हैं तिक है उम्मित करते हैं समझना आगया होगा कि अब आते हैं हम लोग बेंजन कर दे बेंजन को बोलने के लिए हमें पर लेनिया हुआ है उनको बेंजन के हैं बेंजन होते को प्रकार होते हैं अगर बेंजन के बात करें थो प्रकार होते हैं रठार कहीं लेकिन कौन कौन से इसमें रखे रहा जाते हैं तो पहला पहला रखा रहाता है इससपरस का मत्लब होता है चूला इसपर्स का मत्तल होता है जब हमारे मुख से आवाज निकले, आवाज कंट से यहां से निकले जब यहां कंट से आवाज निकले तो आवाज को बाहर आने में, यहां से यहां तक आने में आवाज हमारे किसी न किसी भाग को इसपर्स करेगी, अब जब जिस भाग को इसपर्स तो आवाज निकल नहीं सकती तो सबसे पहले अगर आवाज निकलना चाहती हो अगर आप कोई भी आवाज निकालेंगे वह आंक किसको छुएगी क्षेट करना हो कुछ होएगी उपर वाले भाब को कहते हैं मुर्धा फिर जीर के नीचे उपर भाब हो गया मुझ से बाहर निकलेगी तो दंद को सुना पड़ेगा दात को और बाहर निकलती है तो पोस्ट को सुना पड़ेगा आइक बाद फिर सी देखिए फूर पूरा का पूरा में है जैसे आВाज निकलती है सबसे पहले आवाज कण्ड से ही निकलती है तो आप कोई सोर इदल तालो को इस पर सकरेगी प्र मुह से बहार निकल के दान को चूएगी, और तक बहार आएगी आउज ठीक है तो आपकी आवाज आने में इतने जगार पे आपकी आवाज होड में कंड को सरी ही पूछाए बताए है गोंका उचाड किया है सिघाध्या संट को अग्दा महाथान तरीका है सबसे पाइल आप अब आज प्रिसकों पोऊगी कँसे ना पूरा एक होगा है अध्यान किस दूसरी तो किसे आएगी जा और प्णुक को ऐसे लीकट झालिंबे फ्रसरी है कर डिश्री पोलते हैं तो बाहर लिकलेगी चौछी लाइन तो चौछी लाइन क्या आती है इसके बाद तो की तो द धध न ठीक है फिर पाँचवी लाइन पांचो नामर पे इसको शोईगी और स्ट को तो पांचुछी लाइन ही आएगगा आपका क्या है पफ बहुत एकदम द्यानी से पढ़ना है इसमें एकदम कुछ नहीं है आपको आवाज निकलते से मैं सबसे पहले चुएगी कंट को तो सबसे पहले वाली लाइन आएगी को ठीक है को कि पूरे जैसे आप से पूछा जा बताई गवा का उप्चारा स्थान क्या है गवा कहा स क्राइब को यह जैसे के लाइन भी को होती है ठीक ना ना म होती है तीसरे नमर कलाएं रखार टो क्या है अगर यह टच करेंगी है कि अगर आपको पूछे बताइए आपके दोने यह टच करेंगे एक दूसरे में उसी को बोलते हैं आप वह बोलने की टच होगा तो जहां प्रक्ष होगा इस पर्स होगा उन्हीं को बोलते हैं इस पर्स बेंजन और इनके पांच वार को होते हैं टाएं पांच भुड़ा और पांच में यह बता है 25 यह फांच में क्तना मुत आते हैं आगे लांज है अ क्या है इनको कहते हैं नाशिक वढ़ट नाशिक वढ़ कहते हैं क्योंकि इनकी उत्पत्ति नाक से होती है इनकी उत्पत्ति पाँच है एक लोगितों सुरू के दोनों है इनकों कहते हैं तो पत्चे, पर सब करते हैं इनको कहते हैं इनको कि हैं इनकोता सर्घोस इनको कहते हैं, सग्ञोसिए आप से पूछा सग्धोस या घोस धीक है, तो पहला, दूस्रा अग्धोस होता है, तीसरा चौथा पार्चमा क्या होता है? घोसिए सग्धोस होता है, ये बात आप को याद रखें हैं, फिक एक और परकॉष्चन आता है इसमें यह वाला एक एक को फोड़ कर लेजिए तो पहला तीसरा पार्चमान एक को कहते हैं अलप प्राण अलप प्राण तो क्या हो गया बच गया क्या दूसरा बच गया हर लाइन का दूसरा चौथा यह कहा होता है महा हर लाइन पहला प्राण का पहला तीसरा पारण पर के विसम नंबर पर आने वाले कहलते हैं अलप प्राण तो सम्हाइन आगे आपको घोस और पूस क्या होता है पहले लाइन का दोनों जो है और घोस होता है और तीसरा जो है तक भाण कर सकती है तो आपको यहां को यहां से आपको यह अजाग से आख हो पूछा जाएगा जैसे मैं यहां पेको से लेता हूं पूछा जाएगा बताइए इल्में से इल्में महाप्राड कौन महाप्राड कौन है इसमें इसमें दिया होगा बताएगो जो ठीकिन गौज हो गया इसमें से इसरे प्राड कौन है आप जान से तीसरे नमर प्यादा है यह चौट्रे नमर के आता है यह पहले नमर के आता है महाप्राड सम नंबर में आने वाला होता है जैसे कि मैंने निपायता हर लैंड पर दूसरा जो था क्या होता है महाप्राड यह महाप्राड कौन है यह तीनों बाखी के जो है अल्गोप्राड ठीक है समझने आ गया अब अब आगे कम लोग और भी देखते हैं कि यह तो हो गए यह तो हो गए पफचीज तो इंगडिसंस क्योंति होती है अभी दूसरा क्या है दूसरा है पूस्म वेह जाट जिव जिनको बोलने में मुग में उस्मा उत्पर्ण हो घर शाग कियाद करनेका इसमां आसान तरीका है इसमें क्या है पीनों सवासव यह वाला सब और यह वाला सब और यहीं चार जो कहलाते हैं और एक तीसरा आता है अन्थस्त बेंजन अन्थस्त अन्थस्त बेंजन इसने क्या आता है यह आता है रो आता है अब देखिए यह टोटल थे 25 यह चार हुए और यह चार हुए कुल कितने हो गए कि अगल थे 25 यह जैसे कि मैंने बता है यह चार आप यह चार देखिए पूछा गया है कि बताए इन में से और बैंजन कौन है त्टन आपसन में दिया हुआ है और आपसन है पहला आपसन है चार जग दूसरा बैंजन नहीं सा स स तीसरा बंजन है अ व ब स ठीख है और यह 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 रह यह यह है चार अपसर आपको बचाना है में यूह सम्मीं पूंजन पूंचे जाएंगे एक्दम तो एक्दम टैक्सकान के लिए मैं राम सी भाज़ाएगा को इसपरस्त बिंदन थियर होगी हुगा अंहीं खाओ हुगा अब यतका उचारत को चाल स्थान आपको यार लखना है ठीजिसका यहां निया बता है यहां स्वार्व की संख्या होते हैं यह नहीं पढ़ा दो वे और बचे में उनको यूद्य नमबर के सद्रमें क्या है जो किसी के शुआ योग से बना जो यह है कि से पहला गभ तूसरा हो गया चाघ तीसा हो गया फुर्षा सब्सक्राइब करें अजिए यह को पुर्णपराइब करें विए सब्सक्राइब करें से इन ही को कहते हैं क्या कुछ इन ही कि यह अपता है इसको कहते हैं दूगुड बेंजन क्या होता है दूगुड बेंजन जिसके दो गुड़ कि गुड़ इनको दूग्र बेंजन काते हैं जैसे आप देखे ये ड़ अगर लेका बिदी लगा दे यह क्या ड़ अड़ इसके दो गुड़ हो गए हैं जिसके दो होते हैं उनको उत्छेप्ट बेंजन ही हिए पुर प्रकाट के है पहला है हिस पर्स करें इंपांच पर्स करें कि धेंस रही ताइस पर्स घोटा ड़ी तो आप अगर इतना पढ़ते हैं तो आपका कान चल जाएगा अभी हमें इनका पढ़ना है उचारण अस्थान हम लोग आगे देखते हैं पहले आप यहां तक क्लियर करिए कि बेंजन और स्वर्ड कितने प्रकार के होते हैं तब अगली वीडियो में आपको बताऊंगा कि इ अगले वीडियो में आपको बताऊंगा तो आप इस वीडियो को देखे अगर आपको अच्छा लगता है तो इसको लाइक करिए और कमेंट करके बताएए कि आपको कैसा लगता है ठीक है अगले वीडियो में